हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आंवले का जूस बहुत कोई नहीं पीना चाहते हैं क्योंकि उसका स्वाद पसंद नहीं आती है कसेलापन के कारण। तो किस तरीके से आप आंवले का जूस निकाल के उसके टेस्टी चटपटी बना के तैयार कर सकते हैं, जिससे जो जूस नहीं भी पीना चाहते हैं वो भी पीना शुरू कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। मैं सबिता आप सबों का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो ये देखिए, मैं छः से सात आंवला ली हूँ, लेकिन सभी आंवले का मैं जूस नहीं निकालूंगी, मात्र पाँच आंवला का जूस निकालूंगी।
सात
तो पहले आंवले को अच्छे तरीके से धो ली हूँ, फिर उसके छोटे छोटे टुकड़े कर रही हूँ क्योंकि ग्राइंडर जार में पीसने के लिए आसान हो जाए। तो ये देखिए, मैं सभी आंवले का छोटे छोटे पीस कर ली हूँ। तो चलिए एक ग्राइंडर जार लेती हूँ और उसमें सारे आंवले, कटी हुई आंवले को मैं इसमें डाल देती हूँ। आप चाहें तो बिना पानी दिए हुए भी जूस निकाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें पानी डाल रही हूँ, हाफ कप पानी डाली हूँ, जिससे ज़्यादा क्वांटिटी में मेरी जूस निकल के आंवले की तैयार हो जाए। तो चलिए इसे ग्राइंड करती हूँ और काफ़ी फाइन पेस्ट बना के तैयार करती हूँ। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितनी अच्छी तरीके से पेस्ट बन के तैयार हुई है, काफ़ी जूसी जूसी लग रही है और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ये मेरी जूस निकल के तैयार हो जाएगी आंवले की। तो चलिए एक चाय छलनी लेते हैं और उस पर सारे पल्प को मैं निकाल देती हूँ। आपको दिख रहा है कि कितनी अच्छे से ग्राइंड हुई है। इसी तरीके से पूरा लास्ट तक इसे ग्राइंड करना है जिससे ज़्यादा मात्रा में निकले जूस। तो ये देखिए, चाय छलनी पे डाल दी हूँ और इसके बाद सारे पल्प से मैं इसे जूस निकालूंगी। फ्रेंड्स, आंवला हमारे शरीर के लिए, स्किन के लिए, बालों के लिए कितने फ़ायदेमंद होती है वो तो हर कोई जानता है, इसलिए आंवले को किसी न किसी रूप में ज़रूर खानी चाहिए। तो ये देखिए, मेरी मिक्सी जार में कुछ पल्प बच गए हैं, तो मैं उसमें पानी और मिक्स करके और उसे घुमा करके साफ़ करके निकाल लेती हूँ, इससे भी मेरी जूस बर्बाद ना हो। तो ये देखिए, मेरी पानी और निकाल ली हूँ मिक्सी जार से। तो इस तरह से पल्प को एक चम्मच की मदद से दबाते हुए सारे जूस बाहर कर लें। फ्रेंड्स, आंवले की कई रेसिपी मैं ऑलरेडी पोस्ट कर चुकी हूँ, अचार, छुंदा, चटनी, मुरब्बा और इस तरीके से कई वीडियो मैं दी हूँ। फ्रेंड्स, आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं, काफ़ी आपका प्यार मिला है उस सब वीडियो पे, तो ज़रूर आप लोग वॉच कीजिए फ्रेंड्स, काफ़ी पसंद आएगी। तो ये देखिए, मैं सारी जूस बाहर निकाल ली हूँ और ये जो पल्प है इसे फेंकना नहीं है, इसका यूज मैं किस तरीके से करूँगी मैं बाद में बताती हूँ। तो ये देखिए, काफ़ी क्वांटिटी में मेरी जूस निकल के तैयार हो गई है आंवले की।
तो इसे आप चार से छः गिलास तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैं चार गिलास में ही निकालूँगी और बराबर बराबर में बांट दूँगी। तो चारों गिलास में मैं भर देती हूँ और एक्स्ट्रा में पानी भर दी हूँ। तो ये देखिए बड़े गिलास जो है उसमें जूस में डाली हूँ, तो मैं उसमें सिर्फ हनी अभी डाली हूँ। एक चीज़ और मुझे डालनी है, वो मैं लास्ट में डालूँगी। और ये दो गिलास देखिए मैं इसमें क्या-क्या दूँगी, जिससे जो भी आंवले का जूस नहीं पीना चाहते हैं वो भी पीना शुरू कर देंगे, क्योंकि इतनी टेस्टी और चटपटी बनके ये तैयार होगी कि नहीं पीने वाला भी पीना शुरू कर देगा। तो ये देखिए मैं इसमें लाल आ, काली मिर्च का पाउडर डाली हूँ, साथ में भुनी हुई जीरा का पाउडर मिक्स कर रही हूँ। इसमें आप काला नमक भी मिक्स कर सकते हैं, सफ़ेद नमक भी मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं एक लेमन का जूस निकाली हूँ बड़ी वाली, और चारों में मैं डाल देती हूँ। तो काफ़ी टेस्टी और चटपटी ये बनके इस तरीके से तैयार होती है फ्रेंड्स। तो ज़रूर आप इस तरीके से बनाइए और जो नहीं भी पीना चाहते हैं देखिएगा वो भी पीना शुरू कर देंगे, क्योंकि आंवले हमारे शरीर के लिए, बॉडी के लिए पूरे फ़ायदेमंद होती है, लाभदायक होती है। तो इस तरीके से थोड़ी चटपटी बन जाती है तो काफ़ी पीने में अच्छी भी लगती है और वो ज़रूर पीना चाहेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आप पीना चाहते हैं जूस तो डायरेक्ट नहीं पीना है, पाइप की मदद से पीना है, नहीं तो इससे क्या होगा कि आपके दांत काले पड़ जाएंगे। तो इसलिए जब भी पीजिए तो आप इसमें पाइप डाल के ही पीजिए, यानी कि पाइप की मदद से। और यदि पर डे पीना चाहते हैं तो इस तरीके से आप दो आंवले का जूस निकालिए और उसका पर डे निकाल के पानी मिक्स करके पी सकते हैं। तो ये देखिए बची हुई मैं आंवला का जो पल्प था उसे मैं इस तरीके से निकाल लेती हूँ एक बर्तन में, धूप में अच्छे तरीके से इसे सुखा दूँगी। इसके बाद इसे पाउडर बना करके एक डब्बे में बंद करके रख दूँगी। जब भी आप मेहंदी लगाएं तो उसमें इस पाउडर को मिक्स करें और मेहंदी लगा सकते हैं बालों में, जो काफ़ी फ़ायदेमंद देती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मेरी जूस की रेसिपी को आप लोग एंजॉय कीजिए और यदि पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हो फ्रेंड तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ, तब तक अपने अपने परिवार का ध्यान रखिएगा, ख्याल रखिएगा। Take care, bye friends, thank you.